हाई गाईस कैसे आप सभी लोग आयोब आप सभी लोग बढ़ी आऊंगे और आगे भी बढ़ी आ रहे ना आप सभी का स्वागत दा मैक्स भोजी पे आज हम खेलने जा रहा है ता लास्ट पाइरट आज हम सीप को अपगरेट करेंगे और अपगरेट करने के लिए डार्ट मेरल चाहिए और इस ब्रां मां चार्ट से मिल सकता है लेकिन चर्ट के अंदर जाना के लिए चार्च की चाहिए ज आगलेमेश यूदि मुझे मिला था ज बात मुझे पार अबिकर के चुछ mesma के डिया था और उस चावी मेरे पास चल चलते है चार्च के पास और एंटर करत से देखते हैं चैस के अंदर क्या ख्या मिलता है सामने देखते हैं तो बड़ा एक काक्डा जिसको का हम भाध से चैस करते अंदर पक्यक्सिते भूःत डर जाताela बवाद दर लगता है इस खाक्डा तो भाकना स Cape अब है डाय। conti के अंदर जाएंगे कैसे चलते चार्च के अंदर बोध बोध सवाव सें पता नहीं अंतर कितने नह सोगा चलक हम हमें टर करते हैं नहीM तूटा फूटा बहुत सारा रस्ता दिख रहा है चलो कोई भी एक रस्ता पकड़के हम उपर तक चड़ेंगे और मुझे डाट बारल लेके जाना है जितना सारा मिलेगा वह हम लेके जाएंगे कि डाट बारल के बिना हमारा सीप जो है वह अपग्रेड नहीं होगा लेकिन मॉप्स का जो आवाजा मुझे आ रहा है लो इदर सैतन का नाम लिया सैतन हाजीर तीनो हड़ी पैलवन मेरा सामने खड़ा हुआ है चलो इसको तोला पसाद दिका आते है इसको मानने के लिए सब्सक्राइब कर लेना और बिल वाला इकन बहुत कर लेना किंगे हम ऐसे नया नया गिम लाता रहुआ अब मुझे यहां पर चार्ज का की है वो डालना पड़ेगा चलो चार्ज का की हम यहां पर यूज कर दिया आभी जो यह विल दिख रहा है इसको हम प्रेस करेंगे और दरवाजा साथ खुल जाएगा इसको हम प्रेस कर देते है थोड़ा ही नीचे आ गया और एक कोन पीच आवाज आ रहा है चलो इसको हम अभी खुलेंगे इस बेले उविल को हम कैसे स्प्रेस करेंगे पाता नहीं चल रहा है थोड़ा ट्राइ करते है साइध हो जाएगा अभी हो जाएगा बहुत करने के बात हो गया लेकिन और दो हटी बेल बना गया चलो इसको हम निक्टा के पर देखते है क्या होता है फिलाल हम दोनों के निक्टा दिया और एक उपर में हूल डिग रहा है जिसको हम बोव से खोलेंगे क्योंकि वहाँ पे हमारा जो हाथ है वो पांचेड़गा नहीं इसलिए हम एरो से कुलने का कोईसिस किया और खूल भी गया लेकिन तीना हाट पिलवन आ रहा है चलो इसको भी निक्टाना पड़ेगा थोड़ा पीछे चला जाता हूं क्योंकि यह लोग बहुत गंदी डेमेज देता है चलो अभी इन लोग काम तमाम कर देते हैं और एक बचा तो भी आजा चलो हो गया अभी हम अंदर जा सकते है लेकिन अभी एक भी जो डाट बेरेल है वो नहीं मिला साथ से इस बाले रूम पे मिल जाएगा चलो देखते है सामने ही है लेकिन आम आंदर नहीं जा सकते है चलो इस साइट से चलती है सामने और एक दिखाई दे रहा है लेकिन हम उपर ते जा नहीं सकते है चलो थोड़ा धूनते है किधर रा चलते हैं सिधा जाके देखते हैं यह पर तीनों बादा खड़ा है हडी बल्बन चलो आजा तो लोको पहले निप्टा ना होगा जाएसे तर्चे करए हम दोनों के निप्ता दिया और एक ही बाच्च आ है चलो बहुत देर के बाद हम उनों का माद्या और इस सेट में रस्ता दिग रहाया चलो इहांपे भे हम आगे जो पीन ऊगे ये अजो पहला बारेल हमको मिलने वाला है चलते हैं और एक की पहला बैरल जो है वो मिल चुगा है आभी बहुत चारा बैरल है तो थोड़ा धूलना पाडेगा और यह बोले हो altre को श्रद कस आख प्रेश करते ए प्रेश करने के बाद मुझे यहाँ पर लो सब्सक्राइब और उसोगोर दर्वाजी भी खूल चुग आपी सामने रिड वाला बैरल दीख रहे है लेकिन इसको टाज भी हम नहीं करेंगे किंकि यह डिंजर होता है और इसको तोड़ने के बाद हम यहां पर नहीं रहेंगे सजेब भगवन का प्यारा हो जाएंगे कि यह ब्लैष्ट हो जाता है चलो आगे चलते है और देखता हो क्या होता है और मिलती है कि नहीं रहा है चैने फेर नीचे लाके छोड़ दिया सहिय दिया है पर चलती चहला पड़ेगा और जामना परगा चलो आगया जैशते हैं और एक प्यारा जम्प लगा कि हम आगया और और एक बेरल मिल गया चलो बहुत बढ़्या बहुत बुरूने के बाद एक मिला और सामने एक है चलो उसके पास भी हम चलते हैं इस बाले जो रास्ता है टूटा-फुटा वह रास्ता इस रास्ता का पकड़ के हम जाएंगे लेक नहीं बाश सकते चलो यह तो क्या सेन है विल प्रेस करने के बाद अटमटिव रस्ता तयार हो गया अब तयार नहीं हुआ है फिर चे नीचे चलो मुझे यहां पर जल्दी से चाना पड़गा चलो अपलेट कर दिया क्योंकि नहीं तो फेर हमको नीचे लाके छोड़ दियता पर घुं फीर के यह पर आना पड़ता चलो और एक वैरल कालेक्ट हो गया और इसको प्रेस करने के बाद और प्रेरासा रस्ता ओपेन हो गया और एक क्रेजी रोट ओपेन हो गया इस रस्ते के थूर्ण हम ऊपर जाएंगे और वह पर साहगा नहीं है सामने पर चलते उस ब लेकिन कलेट ऑपको ने मुझे और एक बयर्ल चाहिए और उस बयर्ल के बाद हम यहां से निकल जाएंगे pracy को प्रेस करा लेकिन हैन्याबी यहां निकलने का रास्ता वाब हो गया और एक chest मिला है चलो उस chest के पास चलते है और क्या मिलता है वो भी देखते है इस side से मुझे जाना पड़ेगा उस chest के पास मुझे अम्मीद आच्छा कुछ निकल जाए तो बढ़िया रहेगा लेकिन बहुत सारा पारकुर करने के बाद बाबाजी का ठूलू ही मिला है चलो उसके बाद चारे तरफ ढूंड लिया लेकिन इस वाले जो रास्ता यहां पर हम नहीं आए चलो यहां पर side मिल जाएगा और एक ही बेरल चाहिए चलो यहां पर side में दिख रहा है और इस वाले रास्ता को open करने के लिए यहां पर और एक हुई लाए इसको प्रेस करना पड़ेगा चलो आभी सायद से मेरा रास्ता clear और यह कहां से आगया यह लोग आचाल इसको मूँ पे आ जाता है चलो इसको हम नि किल गया अभी इस साइट से हम निकल जाते हैं सब्सक्राइब कर देना और बेल वाला इकन भी ओल पेसिट कर लेना क्योंकि हम ऐसे निया नया गेमप्ले लाता रहूंगा थोड़ा सभी पसंद आए प्लीज लाइक कर देना गेमप्ले को और प्यारा सा कमेंड भी कर देना यहां से हम निकल चुका है चलो अब हम चार्च के बाहर चलते हैं लेकिन कैसे जाओ रास्ता भी मुझे नहीं मिल रहा है जो रास्ता था मैं खूदी आप कर दिया लेकिन निकलने के रिए तो यह की रास्ता है चलो हम ढूनते हैं और निकल जाते हैं यहां पर एक रास्ता है जो इश्टेएर उपर से जा रहा है चलो इसके ंवे तुरू हम जा सकते है यहां पहले आया था जो counts एश्टह है उसको को अपग्रेट करने के लिए जो डाट बेल चाहिए था वह हम चार्च से लेके आया और इस सिप को अपग्रेट करने के लिए और तीनों चीज चाहिए जो हम आगले वीडियो में सिप को अपग्रेट करेंगे और जितना सारा मैट्रियल्स चाहिए वह हम कालेट करेंगे चु कर